यह मतलब सीरीज का लेक्षर नमबर 14 है जिसमें हम देखें कि कुछ कमांड्स जो है टेक्स और वेल्यू डिस्प्लेएं करने के लिए उस की जाते हैं और उसके कुछ स्पेसिफायर और राम कुछ स्पेसिल क्रेक्टर भी देखेंगे यह सब्क्राइं आरकेज देखेंगें क्या एंट क्मांड जो आती है डियी के पी אिएय डिस्प्लेएं और उसके ऑर उसकी यह है वाप टू डिफरेंट घ्रिकें है डिस्प्लेएं अगर वेरिएव्ल हमने डिस्प्ले करना और string display करनी है तो हम यह यूज़ करेंगे और दूसरी कमांड है f printf एक एक करके MATLAB में देखते हैं पहली जो है display variable यह यूज़ की जाती है कि to display a variable value without displaying का variable name इसमें variable का name display नहीं होता सिर्फ उसकी value display होती है इस तरह for example इसको try करती है जैसे मेरे पास एक variable है x तो यह just उसकी value शो करेंगा उसका नाम नहीं 2 यहाँ पर देख सकती है workspace में a variable 2 store है जिसकी value 2 है variable x store है जिसकी value 2 है वो यहाँ पर display करती है इसकी बात दूसरा ही है कि display string what is string? पहरे तुझे देखते है string क्या होता है string basically a group of characters enclosed in a single quotes जिसमार के अंदर quotes होती है और basically single quotes यह show करती है कि जो के enclosed characters है वो represent करती है आसकी टेक्स को यह special text है अब इसको matlab में देखती है कि किस तरह हम एक string को display कर सकती है जैसे मैंने एक string यहाँ पर लिखता हूँ matlab तो यह अब यह show करेगा कि matlab क्योंकि string को single quotes के अंदर enclose किया जाता है अब यह matlab लिखा हुआ यहाँ पर show करेगा अब देख सकते हैं यह display command, disp command यूज़ कर सकते हैं कोई भी variable या function की value show करने के लिए variable हो सकता है, function हो सकता है, matrice हो सकता है उसकी value show करने के लिए हम यूज़ करते हैं जबकि display, auras के अंदर, quotes के अंदर हम string भी लिख सकते हैं, वह सर्फ है, string show होगी अगर हम किसी यहां पर एक इस matrix को show करना चाहिए, तो हम वह भी कर सकते हैं जैसे matrix a के लिए मैं करता हूँ, जो आर रेडिस में store है जो आर रेडिस में matrix a store है वार्क स्पेस पर, उसकी values ने show करते हैं, इसना कोई भी function, कोई matrix वहरा हम display से, हम कर सकते हैं, display function से और दूसरा कोई string भी show करवा सकते हैं और उसके बाद दूसरी command है, हमारे पास f print f यह भी यूज की जाती है, values show करने के लिए किसी function, किसी matrix, यह किसी mathematical equation के result के लिए, कि value show करने के लिए यूज की जाती है यह किसी भी program यह किसी loop का answer show करने के लिए और फिर उसके साथ साथ उसके variable का name वगरा भी show करती है और यहां पर हम एक string भी लिख सकते हैं, जो भी हम लिखना चाहें उसके information देने के लिए, और यहां पर वह variable जिसके अंदर value store है वह variable कुछ भी हो सकता है, उसके अंदर value हो जिसे बिती है कुछ matrix हो सकते है, कुछ भी और यहां पर होगी single course के अंदर string और यह इसका syntax f.f अब यह आप देख सकते हैं, यह इसका format है लेकिन इसके अंदर f.f जो command है, इसके अंदर कुछ specifier use होते हैं जो मैंने यहां पर mention ही किया है और कुछ special characters use होते हैं पहले हम यह देख लेते हैं कि specifier और special characters इनका क्या मतलब है और फिर उसके साथ साथ कोई एक program लिखेंगे जिसमें यह इस command को use करेंगे और फिर उसमें हम change करके देखेंगे यह different specifier chain करने से क्या changes आती है specifier यह use के जाता है कि character seek for character, character कौन सी character की type हम use कर रहे हैं और यह दूसरा use के जाता है for string type, कौन सी string की हम कौन सी type use कर रहे हैं और d show करता है decimal point number type और f show करता है floating point number type मतलब decimal के बाद हम कितने digits तक value लेने चाहते हैं और e use के जाता है exponential type के लिए और x use के जाता है hexadecimal number type के लिए और bx use के जाता है floating point और hexadecimal digit के लिए जो के 16 digit number होता है उसके लिए use के जाता है bx यह हम made lab बे भी try करेंगे इससे पहले हम देखते हैं कि कुछ special character types यह किस किस के लिए use की जाते हैं फिर उसके बाद इसको हम made lab में try करेंगे अगर हम चाते हैं कि हमारा जो result है वो यह string new line में print हो तो उसके लिए हम यह use करते हैं backslash n for new line के लिए और अगर हम एक tab space जितनी होती है टेब की space उसके बाद हमारा result print हो तो हम उसके लिए यह backslash t use करते हैं अगर एक backspace जितनी space वो देता है एक digit की उसके बाद print हो तो हम यह use करते हैं backslash b और frompute के लिए f use करते हैं इसी तरह अगर double percent का sign use करते हैं कि यह एक percent के बाद result print होगा कि एक percent use करते हैं इसे show करने के लिए one percent के बाद show होगा इसका मतलब यह है कि हमारा जो result है एक percent के पास show होगा इसके बाद result हमारा कुछ भी जो भी हम लिए लिका होगा वह show होगा जैसे 66 एक percent के बाद इस तरह show होगा इस तरह अगर double quote से हम use करते हैं तो इसका मतलब है हमारा result single quote के बाद show होगा जैसे single quote 66 इस तरह show होगा यह एक करके हम इतले हमें देखते हैं जैसे यहां पर हमारे पास मुतलिव commands है जैसे floating point है इसका basic syntax इस तरह होता है floating point मतलब decimal के बाद हमें कितने digit चाहिए हो decimal से पहले जैसे एक variable हमने इंटर किया वोई already temp यह smart writer में हम लिखते हैं क्योंकि metal div is a case sensitive तो 66 इसकी value है आप different f function को लिए हम देखते हैं जहां पर आप देख सकते हैं minus use किया एक specifier hf पर floating point के लिए floating point के लिए तो यह हमें decimal में इसकी value देगा किसकी time की time आरड़ी 66 है तो decimal में point 00 देगा show करेगा यहां पर आप देख सकते हैं इसकी value इसने floating point में देगी इसी तरह दूसरी चीज़ यह भी आप नोट सकते हैं दूसरी लाइन के लिए क्योंकि यह दूसरी लाइन में result मारे पास print हुआ है इसके लाइन यू लाइन यूज किया उसके बाद अलास में temp temp किया एक variable जो के 66 value store करता है और इसने floating point में उसका result किया में यहां पर मैंने कुछ changes किया यह आप देख सकते हैं यहां पर new line था इसका answer इसने दूसरी लाइन में दिया new line में दिया आप देख सकते हैं और यहां पर मैंने new line backslash n को गटा दिया है तो इसने इसी line में this is a continuation of same line उसी line में इसने answer दिया है यह line यहां से start होती है और यहां के कत्म होती है same line में दिया new line में answer नहीं दिया बात ही same है और फिर मैं यहां पर %f को अटा दिया जो के use के जाता है to get an answer of a variable that using used here जो variable use हो रहा है उसका answer असल करने के लिए use होता है तो वो मैंने miss कर दिया वो मैंने यहां से मैंने delete किया तो देखें आप यहां पर कोई भी answer नहीं आया जिसले आप changes करके देख सकती है कि एक program में different values का क्या काम होता है अब यहां पर आप देख सकते हैं मैंने यह changes किये percent two point one f इसका मतलब यह कि point के बाद जो पहले zero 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 के एक list दे रहा था अब just point के बाद एक digit तक यह जाएगा इसके बाद एक बात note करना जरूरी है जो कि f and f command है वो सिर्फ और सिर्फ real part of complex number अगर उमारे पास result में कोई complex number आ रहा है तो उसका सिर्फ और सिर्फ real part display करेगी complex part को display नहीं करेगी हमाने वाले tutorials में देखेंगे कि complex part को display करने के लिए कौन सा function यह command चूज की जा सकती है यहां पर कुछ result आप चेक कर सकते हैं यह जस्ट मैंने character type के लिए किये तो यह बता रहा है character type के लिए value नहीं बता रहा है string type के लिए वह बता रहा है यहां मैंने decimal के लिए किया है तो इसने just 66 time के लिए value थी 66 वह शो किया क्योंकि decimal के लिए मैं कर रहा हूं और यहां पर f floating point करेंगी इसकी तरह तो यह decimal value शो करेगा यहां पर मैंने पर किया है e exponential form के लिए तो यह इसका result दे रहा है exponential form के लिए exponential form में इसका result दे रहा है पर इसके बाद मैंने इसके बाद किया है for x x के hexadecimal और 66 को इसने directly convert कर दिये hexadecimal में 66 की hexadecimal में value किया है 42 फिर उसके बाद धनो floating point and hexadecimal उसके लिए में bx यूज लिया है तो उसमें इसने value दे दिये उसके बाद hexadecimal is within floating point में value देती है उसके बाद मैंने कुछ changes किये है जिसना पहले next line में था आप slash tab तो इसने एक tab यहाँ एक tab की value छोड़िये जोगे two or three back space के बराबर होता है पिर उसके बाद r, rc के लिए वह भी आप यहाँ पर देख सकते हैं अबर उसके बाद मैंने f के लिए cutting part के लिए किया है उसके लिए यह sign show करता है उसके बाद double percent अगर show करेंगे तो इसका मतलब यह है कि एक percent answer में आएगा यहाँ पर आप देख सकते हैं यह second वाला यहाँ पर आगया और double course के लिए करेंगे तो एक single course यहाँ पर आ सकते हैं यह difference यह हमारे बाद different special characters हैं ज्योंके sometime हमें use करने पढ़ते हैं use पढ़ते हैं बड़े परग्राम में लिखने के लिए और उसके बाद इस space fire हमने discuss किये यह दो function है आने के tutorial में हम all function भी discuss करेंगे जिसके लिए different और simple command यह use की जाती है किसी भी value यह text को display करने जली